Hi everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मावे वाला गाजर का हलवा की रेसिपी, जो हम शादियों में अक्सर देखते हैं और जिसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। वही हलवा आज हम घर पे बनाएंगे, बिल्कुल हलवाइयों के स्टाइल में। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए आज की इस डिलीशियस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले अगर आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और साथ में अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाजर का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे कद्दूकस किए हुए गाजर लिए हुए हैं। तो ये 1 kg गाजर है जिसे मैंने कद्दूकस करके रेडी कर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया हुआ है और इसमें मैं ऐड कर दूंगी 2 बड़े चम्मच घी। फ्रेंड्स, आप हलवे में घी का इस्तेमाल करें तभी इसका असली जो स्वाद है वो आता है। इसके बाद जैसे ही घी गर्म हो जाएगा मैंने इसमें गाजर ऐड कर दिया है। और गाजर को ऐड कर देने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करके और इसे तब तक पकाना है जब तक गाजर जो है वो थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे से कुक ना हो जाए। तो मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है और अब हम इसे आराम से 15 से 20 मिनट लग जाएंगे फ्रेंड्स इसे कुक होने में। तो मैंने इसे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए कुक किया है लो टू मीडियम फ्लेम पे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि पहले मैंने जिस क्वांटिटी में गाजर को लिया हुआ था अब वो उस क्वांटिटी से काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है। काफ़ी अच्छा ये सॉफ्ट हो चुका है क्योंकि हमें इसे पहले ही अच्छे से कुक कर लेना है, उसके बाद ही हमें इसमें शक्कर वगैरह ऐड करना होता है। तो आप इस बात को ध्यान रखिए। तो मेरा जो गाजर काफ़ी अच्छे से ना कुक हो चुका है। इस टाइम पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शुगर। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मैंने शुगर लिया हुआ है। फ्रेंड्स, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा या फिर कम। और क्योंकि आज मैं ये मावे के साथ ही बना रही हूँ तो मावे का भी मिठास इसमें आएगा, इसलिए मैं इसमें थोड़ी उसी हिसाब से टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर रही हूँ। तो आप भी उसी अनुसार उसमें ऐड कर दें। और वापस से मैंने इसे ढक दिया, वापस से हमें इसे और कुक कर लेना है। तो मैंने इसे और लगभग 5 से 10 मिनट के लिए कुक किया है फ्रेंड्स, और शुगर काफ़ी अच्छे से इसमें मिक्स हो चुकी है। और फ्रेंड्स, जैसे जैसे आपका जो हलवा है कुक होते जाएगा ना, वैसे वैसे उसमें काफ़ी अच्छी खुशबू भी घर में फैलती जाती है। फ्रेंड्स, इस टाइम पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दूध। तो फ्रेंड, ये मैंने अभी तो ये 1 कप दूध है, लेकिन मैंने ना 1.5 लीटर दूध लिया हुआ था जिसे मैंने बिल्कुल थिक कर लिया था कुक करके, और उसे मैंने 1 गिलास दूध इतना मैंने कुक किया था और इतना वो थिक दूध था, इससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। इसके अलावा मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ 150 ग्राम मावा। तो फ्रेंड्स, ये घर का बना हुआ मावा है, आप चाहे तो मार्केट वाला मावा भी ले सकते हैं। अब बस मावा को डाल के भी मैंने इसमें बिल्कुल अच्छे से मिला दिया है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, हमने जो ये मावा डाला है, फिर ये जो बिल्कुल थिक दूध था, इस सब का काफ़ी अच्छा फ्लेवर इसमें ऐड होता है। इसके अलावा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 छोटी चम्मच ये इलायची का पाउडर। इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड होता है, आपको अगर पसंद हो इसका फ्लेवर तो आप ज़रूर ऐड करें। अब बस इस टाइम पे मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दे रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे 1 बड़ा चम्मच किशमिश, 1 बड़ा चम्मच काजू और इसके अलावा मैंने यहाँ पे 1 चम्मच बादाम लिए हुए हैं जिसे मैंने थोड़े से चॉप करके डाले। तो मुझे ये ड्राई फ्रूट्स पसंद है इसलिए मैंने ऐड किया। अगर आपको इसमें से कोई एक पसंद नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब बस इसे बिल्कुल अच्छे से मिला देंगे।
और अच्छे से मिला देने के बाद मैंने इसे फ्रेंड्स लगभग 10 मिनट के लिए ना और कुक किया है वापस से मीडियम फ्लेम पे। और अब जो हलवा है ना बिल्कुल फाइनल स्टेज में हमारा हलवा बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए बिना देरी के हम इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो हलवा है बन के रेडी हो चुका है, बिल्कुल हलवाइयों की तरह है फ्रेंड। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिए। आपको बस कुछ ही जगह पे ध्यान रखना है, जैसे आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हलवे को बिल्कुल अच्छे से भूनना है, घी भी आपको ऐड करना है, ऑयल ऐड ना करें। इसके अलावा आप उसे बिल्कुल अच्छे से पहले कुक कर दें, उसके बाद ही आप उसमें मावा, दूध वगैरह ऐड करें। और अगर इन सारी बातों का फॉलो करेंगे तो आपका भी बिल्कुल ऐसा ही गाजर का हलवा बन के रेडी होगा। I hope आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और नेक्स्ट वीडियो आपको कौन सी रेसिपी की चाहिए आप वो भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.